हेलो दोस्तों welcome back to another video of my channel और आज हम कहां मौजूद है यह पार्किंग है बैक स्केर लिए तो अपनी बैक आपण नहींहीं लगाई हैं और अब हम आपको बताते हैं हम आए कहा हुं हम कि दुनिया के टूरिजम स्थेंटار भारत के टूरिजम है करें कि ताजह है और यृस्ट गेट ंस शिल्प ग्राम वाला गेट है इसको में गेट मानते हैं लसे है तुनिया के पचास टॉप होटल में एकलौता इंडियन होटल है बहुती शांदार यह रोड है आने की पी एसी की गाड़ी खड़ी है और इस तरह हम जाएंगे ताज महल के लिए अब कर आए यह अमव विलास्ट बेरियर आए और इधर ही पूलिस असिस्टेंस एकर आपको कोई भी दिक्कत होती है most विए दिखकत पेशारी कोई अपसे बद्रमीति कर रहा कुछ कर रहा तो अब यहां पुलिस की एक ले सकते हैं है कि यहां दोस्तों में देख रहा हूं आज टूरिस्ट बहुत है और जातर फॉर्ज बहुत है क्या से जंडे के दिन है बेसिकली कि यह कि यह ताज नेचर वॉक की एंट्री है कि एक और नेचर पार्क है अगरा का जहां से ताज मेल्स आप दिखाई देता है कॉपल से आना पसंद करते हैं बाखी जगाओं पर आग रहा कि उसी की तरह यहां पर भी ताज नेचर वॉक कि यहां का भी वीडियो है हमारे चैनल पर अगर आप चाहें तो देख सकते हैं यहीं से गाइड ने ट्रेप करना स्टार्ट कर दिया अतला वो तो अपना कामी कर रहे हैं हमें ने पटना हैं जो कैसे ने पटना है इट डेपेंड्स उन अस तो मैं इस साइड से शायद पहली बार ही जा रहा हूं जहां तक मेरी मेरी में मुझे याद नहीं है इस साइड से कभी ताज मेल गया हूं मैं तो इस इस माइ फर्स टाइम तो फार इंडोरेस्ट तो अग्रा का एक वो साइड जो भी तक अनेक्स्प्लोड है मैं भी आज पहली बार देख रहा हूं देखते हैं जानते हैं साइड को भी अजय परीक तीज है सुरक्षा वेवस्ता बहुत भुक्ता है यहां आप बिलकुल आहां यहां सेफ महसूस करोगे एकदम सेफ सेक्यर और साफ सुत्रा एकदम नेचर के बीच इए दखिये मेरा वरक्ष कार्य करम यहां शायद रक्षा रो हन रक्षा रो पन होता है तो इस साइड और साइड है मेन इस साइड बने हुए है सारे जो फोरेस्ट ऑफिसर से इंके गएर बने हुए है अब हम चलते हैं आगे देखते हैं अगे क्या है अजर आपको हैंडी क्राफ्ट परकारा खरीदना है तो आप यहां आ सकते हैं कि शॉपस है यह ओमोज की शॉप है है यह होटल ताज के मवाई यह है लोकेशन वर्दस्त आपकर इधर अपन देखेंगे पीठा के स्टोर्स है इंदिन स्वाइस है यहां टूरिस इंजार कर रहे हैं मेरे खाल जे यह गॉल्फ कार्ट का तो इनके लिए भी यहां गॉल्फ कार चला जा रही है अब देख सकते ह टूरिस बहुत है यहां पहुत फोरेंट टूरिस्त यह देखिये है और यहां के खुश होते है वह दुनिया के एक वन अफ्द्व मोस्ट हाइवी रेटेड टूरिस्स पॉर्ट क्याने की ताज महल अमंग दो वंडर्स अफ दो वर्ल्ट तो यह सारे एक्स्पीरियंस से च कैप्चर करना है बागी तो चीजने दिखा चुका हूं मैं इस वीडियो में भी दिखाऊंगा लेकिन में यह एक्ष्पीरिंस इस जो नहां लोग आते हैं जो यह भीड़ा रही है इस सब के बारे में में चीज है इधर यह पूरा मार्केट है अलग-अलग चीजों के लिए इधर हिंडी क्राफ लगरा के लिए है इधर एक पॉर्टल रेस्ट्रो है यह कुछ इंट्रेंस आई है कि यह कुछ स्पेशल लग रहा है देखते हैं से आगे चलकर अगर अगर तिकेट घर पुकिंग काउंटर अगर आप ऑल्रीटी टिकेट करा के नहीं आया तो भी यहा अच्छा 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 बना है यह है यहीश टिकेट लेंगे आच्छा चल गया है एक देना एक अंगल जी इसको चिंज कर दिजिए नहीं चले ला है मेरे अगर आप यहीश टिकेट ले अच्छा अमने अच्छा अच्छा चलते हैं अब ताज की तरफ साइस्ट केट इंट्री काहां से देखते है और इधर भी कुछ है इधर भी देखेंगे उधर से आये हैं यह पूरा मार्केट है अधर पारकिंग भी है और इधर से होगी हमारी इंट्री है इधर से इंट्री की कि सब्सक्राइब में अबन्टी इंट्स पार्णी की कि सब्सक्राइब कि सब्सक्राइब में अंट्री है लूए कि यह एक्जिट पॉइंट अभी तक जो पिछला वीडियो में आपने देखा था वह हम सामने की तरफ से इंटरी किया था अभी हम इस साइट से इंटर किया है इस गेट से वह वैस्ट केट है अंड हमारे राइट पर है ताज में है तो अभी अपन इधर देखने वाले हैं तूरिस्ट बहुत है आज अच्छ आज में और बाकी मॉन्यमेंट्स में आग्रा के फरक क्या पता है यहाँ पर आपको जितना क्राउट दिख रहा है लाक सम्फोर्नर्स यहां आउटसइड आग्रा का क्राउड है वहीं बाकी जगों भी आप जाएंगे ना जैसे इसकंद्रा बगरा तो वहां आपक यह मेंन गेट हलक हलक जलक आपको ताज की दिख रही हो की सामने कि अब से जाबा भीडियां चमाना है शोर भी जब से आता है है क्योंकि अच्छा भी वात है ताज कहां से अब क्याप्चर करना है चाहते हैं कि यह लिखा है वीडियोग्राफी एवं फिल्मिंग की अनुमाती सर्फ यहीं तक है ऐसे कि आपने आगे कि ब्लोग देखी नहीं हो गए यह सब आपने पहले देखा होगा आज बस यह पॉइंट आफ यह अलग है कि सन इस साइट से पढ़ रहा है कि इसकी अच्छी फोटो इंट्रिंस पॉइंट में डाइना सीट और ताज में तब सबस्याद अच्छी फोटो यहीं से आती है अब जैसे जैसे हम इसके पास जाएंगे वैसे-वैसे साइज भरता जाएगा साइज तो उतना ही है हमें दूर ते छोटा लगता है और बास पहुंचके अंदाता होता इसके साइज साइज का तब माइटी मुझे जैसा क्यों लग रहा है इसके फॉरे चल रहे हैं जब मैं पहले आया तो जब नहीं चल रहे थे पदा नहीं शायद ना किया हो तो मैं बहुत टाइम बात ने चलते हुए देख रहा हूँ हूं और तब यह वाईस सा बहुत जादा सुन्दर लगते हैं में अट्रेक्शन यहां जो टूरिस्त आ रहे हैं उनके लिए हैं और बाकई बहुत अलग-अलग रीजिन से इंडिया के अलग-अलग कंट्री से आते हुए दिख रहे हैं टूरिस्त लिए बच्चे वीड़ बहुत है बहुत है और जितने ही फॉर्नर सेकते हैं के साथ मदा आता है बच्चों को फोर्टोस कराने में है इस डिफरेंट दखाई देता है ना यहां पर उपर मुसु अलियम में जाने के लिए टिकेट्स मिलते हैं वही शाब हमारे लिखा है मजजिद यह कोई मजजद है यह लगने रिवड़ मुस्क्याइ रिट रिटका मुस्क्याइ प्रूब मुस्क्याइ पिछली ताज मेल की वीडियो में आपको मैं ये साइड नहीं दिखायाता है दूसरी साइड दिखायाता है इसलिए स्पेशली मैं साइड को दिखाने के लिए आपको यहां आया हूँ कुछ चीज़ डिफरेंट है से इंगिल से यह आगे हमारी यमना जी अभी तो पानी बहुत नीचे चला गया है फोट वो दिख रहा पहले योगिया पैसे डालता है माइटी मीनार माइटी मीनार से पानी जाख स्थाभी आपके लिए बात आपके लिए यह जो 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 दुगते हैं आज से नवरातर चालू है तो वो दशेरा गाठ है वहाँ पर चल रही है फाठ पूजा दोस्तो ताजमेल से जोड़ी कहाणि आपने भहुत सुन हूंगी करी कहाणिया के एक कहाणी हमारी वी सुन दो're तो आज एक कहाणी है आपको सुनने वाला हूँ ताज की फ हाथ काट दे थे त्यृन्होंने टाजमेल बनाया तो उनके इसा नहीं था आँ कहते हैं हाथ काट दे ते तो अन्मनेत पाजमहल बनाया तो उनके इसा नहीं था हाथकाटना मतलब ये था कि जिंदेगी बर के लिए उनको खरीद लिया था कि आप तुम कुछ और नहीं करोगी जिंदेगी बर उनको इतना पैसे दिया गया था कि वो अपनी लाइफ अच्छे से काट सेके और फिजिकली हाथ नहीं काटे थे हाथ काट नहीं काट सकते थे दुबारा एक और ताजमन नहीं बना सकते इसी बीच एक बोट पहली बार आग्रा में फ्लोट होते देख रहा हूं मैं यमना बहुत है आगरा में दूब बहुत हो गई है मेंली सुबा सुबाई होंगे लोग और यह सबसे अच्छा एंगल लग रहा है इससे काट फोटो भी निकाल लेते हैं सबसे अच्छा एंगल अहाहा वर्ल्ड का जूबा भाई साम मदा है यह हम दूसी साइड आगे हैं यहां पर भी एक स्ट्रक्चर है इसके अंदर दिखते हैं क्या चीज़े हैं क्या है अब हम जा रहे हैं ताज म्यूजियम की दरफ जिए चलियों एंदर चले के देखने के लिए चलिए इसके अंदर चलन के देखने के जा है आपको लोकेशन दिखाऊंगा तो इश्वास नहीं होगा मैं ताज महल के किसी कौने पर हूँ यह साइड में खुद पहली के बार आया हूँ आपको दिखाता हूँ क्यामरा पलट के शायद अभी आप समझ नहीं पाएंगे मैं कहा हूँ थोड़ा सा हिंट अब मिल जाएगा इधर म्यूजियम है तो बेसिकली यह क्लिप मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मैं अभी म्यूजियम में गया था और वहां फोटोग्राफिय अलाउड नहीं थी मुजियम में बहुत सारी चीजें हैं जैसे ताजमहल का जो ब्लू प्रिंट है वह बहुत पड़े कपड़े पर बना हुआ है मेरे खालते हम से हम बीस फुट तो लंबा होगा और चार से पांच फूट चोड़ा होगा उस पर पूरा लेओड बना हुए ताजमहल का इंक्ल दस से बारा तलवारें देखी हतियार देखे मैन्यूस्क्रिप्ट्स देखे कई सारे कुरान स्टेंड देखा एक मिरर देखा जो थोड़ा ब्रोकन था एक प्लेट टाइप का स्ट्रक्चर देखा उस पे लिखा हुआ था कि वह रंग बदल लेता था है तूट जाता था अ अग्जमेल में कड़े हुएं कहां से उनका औरेजन है कहां से मंगाए करे थे कोई रुच्या से था-ट्रिया से कोई मंगोलीया कोई अरेभिया और अफगानिस्तान फिछ छिलंका जबलपुर गॉालेयर जैपुर और सूरत यहां इंडिया के पार्ट नहां से खुद स्ट सेंचुरी के 20th सेंचुरी के तो यही सब में में चीज सी में बहुत मताया देखके बहुत मॉलज़िबल था हूँ आपको आना चाहिए विजिट करना चाहिए अगर आपको इंट्रेस्ट है कर दो हिंदा आना चाहिए बाइन स्टम जा मैं जाचे को में और दो लेको बार दोल जाल के तो जाल नाल कर दोल जाल मुझ कर दो बार्दाग कर दोल प्यूजखे जप दोल सकते बार दोल मुझ के अंग। झाल झाल